हेलो बच्चों, गुड मॉर्णिंग, क्लास सेकेंड, चप्टर नुमर थार्ड, साप और नेवला, यह आपके छोटा सा चप्टर है और बहुत ही अच्छा है, मैं आपको समगाती है, ठीके, सबसे तुने हम इस चप्टर को रीट करते हैं, इसमें है, एक है साप है और एक है नेवले, नेवला, साप और नेवला आपने हमें सुनाएं, साप और नेवला एक दुस्टर के दुश्मर होते हैं, और इसी चप्टर के इसे साप और नेवले के बारे में बिताया गया है, एक पति-पत्नी है, जैसे रामदास और सावेतरी पति-पत्नी थे, दावरी, उनक एक फुत्र था, उसका राम था, सोनु उन्होंने अपने गर्मे एक नेवला पाल रखा था, नेवला आपने देखा नभी, नेवला साँका दुश्मन होता है, नेवला पाल रखा था, सोनु और नेवला इसे जेके एक दुसरे से घेल मिल गया चे दननों पड़के दोस्त बन गयाए थे कॉन' होसोनु और नेवला सोनु राम्दाज और सभीत्री से बेटा ठाओ और नेवले कों दोनों ने पाय लगा था और सभीत्री नेवले का दोस्त बन गया था Jesus राम्दा सपने खेत पर गया था, सावित्री भी किसी काम से बाहर गयी थी सोनु पाल्मे में गैरी निंग में सो रहा था, सोनु चोथा चोटा था और पाल्मे में सो रहा था पाल्मे समस्त्यों छोटे में जुले में सुलाते उसको पाल्मे थे नेवला पालने के पास बैठ कर उसकी रखवाली कर रहा था और जो नेवला था सुनु का दोस्त भी था और रामदाक और साभित लीड नेवले को पाल रख रहा था तो वो सुनु की रखवाली कर रहा था एका एक नेवले की नज़त साफ पर पड़े यहां पर शब्दा है एकाय, एकाय का मिलब अच्छा लग से, नेवले की नजर किसके पढ़ी साप कर पड़ी, वह सुरू मुख्ये पालने की तरफ सरकट आ रहा था, वह सुरू पानले मुख्या रहा था, और यहुझा इदम तेजी से साप जो रहा है, इदम तेजी से पालन की तरफ आ रहा था, और नेवले की नजर साप कर पड़ी, नेवले ने उचल कर साप की गर्दन तो नेवला इदम उचला और साप की गर्दन को पकड़ी ला, फिर तो साप और नेवले में जम कर रहा है, साप और नेवले में बहुत ही जम कर रही तुम, खतर्णा जर्णा अंत में नेवले ने साभको मार डाला बुनाच्ट में की ओगा? सादार। नेवले ने साभको मार दिया ठोड़ी देल में नेवले ने साभुत्री को आखे देखा सोभु की मम्मी feh assimect की साभुत्री आ ही नेवले ने जितना के भी रहा है और वो इदन से धवाले के पास पूछा था. वहां जोड से नेवले को मारा घाया अपना जोड से उसको मारा की नेवला मर गया इसके बाद दाडती हुए कम्रे के अंदर पे ही सोगशता हुआ को सुलक्षते देखकर वह बड़ी खुश हुआ जैसे ही वह दोर कर कमरे के अंदर गई और देखा कि सोर जो था वह पालने में एक्ची से सोर आये तो उसको सुदक्षित देखा और एक्दम से खुश हो गई उसकी नजर मरेवे साफ पर पड़ी और फिर उसने देखा कि यह पास में जो है साफ मरा होगा था वह विलाप करने लगी उसकी नजर मरेवे साफ पर पड़ी उसे अपनी गलती समझते दे न लगी और उसको तुर्ण सारी बात समझने आगे कि भी क्या हुआ था नेवले ने तो साफ को मारा का और मैने साफ को मार मैने नेवले को मा डाला वह विलाप करने लगी और होने लगी तो यह मैंने क्या कर दिया जिस विश्वास पात्र नेवले ने उसके बेटे की जान बचाई थी उसी को उसने मार डाला उसे अपाग भुख्वर मगर वहां पश्चाताब करने से कोई फाइदा नहीं था आप उसने तो नेवले था उ ने तो उसको मार जरो हो रही थी और आप कोई फाइदा नहीं पश्चाताब करने से कोई फाइदा नहीं जैसे क्या आपको सीख नहीं थी की बिल कोई भी काम जो है बीना सोचे समझे ऐसा कोई कदम न उठाना चाहिए जिसके बादना आपको पच्छताना पड़े जैसे सा नेवले को मार दिया इसलिए एसा कभी ने करना चाहिए कोई बीना सोचे समझे कोई बलत ना आपको God बिला सोचे समझे कोई भी बलत फिला नहीं उगाना जाए इस आने आपको यह प्रेड़ा मिलती है ठीक है बहुत चोटी सी है इसके अभ्यासकारियां हम बात में करेंगे इसके कठी शब्दार्ट में आपको साथ साथ में बताए थे जैसे एक आएक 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 आपको बताय आपको कॉपी में करने है और आपको मिला साचे समझे कभी भी कड़ा नहीं उठाना है ठीक है थैंके बच्चो